सभी साथियों को नमस्कार। पशुपालन vets hub official YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। एक न्यूज़पेपर की कटिंग है जिसके अंदर एचएसएससी चेयरमैन श्री भूपाल सिंह खदरी ने आप सभी विद्यार्थियों के लिए एक अपडेट दी हुई है कि हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ग्रुप सी पदों के लिए परीक्षाएँ 20 जून के बाद शुरू हो जाएगी। जो पहले परीक्षाएँ मई में शुरू होनी थी, अब वे परीक्षाएँ 20 जून के बाद शुरू होंगी और जून और जुलाई जुलाई के अंत तक इसको क्या कर लिया जाएगा, पूरा कर लिया जाएगा। आयोग तीन पॉइंट जीरो छः लाख उम्मीदवारों में से पदों की संख्या से चार गुना से ज़्यादा उम्मीदवारों को मौका देने का तलाश रही है तरीका। तो जैसे सीईटी क्वालिफाई की मांग चल रही है, उसका तो अभी तक कोई भी मुद्दा या कोई भी इसके बारे में डिस्कशन एचएसएससी के अंदर नहीं चल रही या फिर सरकार के अंदर नहीं चल रही कि इसको सीईटी क्वालिफाई करना है या नहीं करना है। लेकिन जितने भी अभ्यर्थी पास हुए हैं उनमें से ज़्यादा से ज़्यादा को CET mains देने का मौका मिले, इसके लिए वे कोई ना कोई तरीका ढूंढ रहे हैं। आयोग बाईस सौ छियासठ पदों पर फिलहाल नहीं लेगा लिखित परीक्षा। ये पहले एक लिस्ट जारी की गई थी कि किन किन परीक्षाओं के लिए वह लिखित परीक्षा नहीं लेने वाला। अधिक से अधिक सीआईटी पास उम्मीदवारों को मौका देने का आयोग कर रहा है प्रयास। आयोग प्रयास कर रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा चार गुना के अंदर या फिर कोई अलग से नोटिफिकेशन निकाला जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थियों को इसके अंदर मौका मिले। उन्होंने बताया कि लगभग तीन पॉइंट छः जीरो लाख उम्मीदवारों ने ग्रुप सी के पदों के लिए आवेदन किया है और बताया कि ग्रुप अनुसार लिखित परीक्षा ली जाएगी। उन्होंने कहा कि आयोग का प्रयास रहेगा कि अकेले पंचकूला जिले में ये परीक्षाएँ हो। उन्होंने कहा कि पंचकूला जिले में लगभग बारह हज़ार उम्मीदवारों की एक शिफ्ट में परीक्षा करवाने के प्रबंध है। अगर किसी ग्रुप में इससे ज़्यादा उम्मीदवार हुए तो फिर पंचकूला के अलावा किसी एक अन्य जिले में परीक्षा होगी। उन्होंने कहा कि अगर किसी उम्मीदवार का सुबह और शाम की शिफ्ट में परीक्षा होगी तो उस उम्मीदवार को एक ही सेंटर दिया जाएगा ताकि वह दोनों पेपर दे सके। ये बहुत ही सराहनीय कदम है कि उसको अलग सेंटर में न जाना पड़े। दैनिक सवेरा ने पूछा कि ग्रुप सी के इन पदों पर भर्ती प्रक्रिया कब तक पूरी हो जाएगी, तो उन्होंने जवाब दिया कि इस साल इकतीस दिसंबर तक सारी की सारी भर्तियां क्या कर ली जाएगी, पूरी निकाल कर ली जाएगी, उनका रिजल्ट निकाल दिया जाएगा। और ग्रुप D के पदों के लिए विज्ञापित होने में अभी समय लगेगा। ग्रुप D का सीईटी अगस्त व सितंबर में संभावना होगी। ग्रुप D का कब होगा? अगस्त व सितंबर के अंदर संभावना है। आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी ने बताया कि ग्रुप D एक्ट में अभी भी सामाजिक आर्थिक मानदंड के 10 अंक तय किए हुए हैं। एक्ट में संशोधन करना होगा, सरकार को बता दिया है, इसके लिए जल्द ही अध्यादेश जारी हो जाएगा। ग्रुप D के पद विज्ञापित होंगे और कितने पद होंगे? ग्यारह हज़ार सात सौ चौरानवे ग्रुप D के पद पहुँच चुके हैं। मुख्य सचिव ने विभागों से कहा कि अगर और पद रिक्त है तो उनका आग्रह भी आयोग को भेज दें, आयोग को भेज दें। और ग्रुप सी का जो सीईटी होगा वह होगा अक्टूबर और नवंबर के अंदर, अक्टूबर और नवंबर के अंदर। अगर कोई भी अभ्यर्थी अपना स्कोर को बढ़ाना चाहता है तो वह दोबारा से नए पंजीकृत होकर अपनी परीक्षा क्या कर सकता है, दे सकता है। पुलिस भर्ती नियम अभी भी अधिसूचित नहीं। पुलिस भर्ती के जो नए नियम बनने थे जिसके अंदर सामाजिक व आर्थिक मानदंड के अंक नहीं थे, लेकिन दौड़ और हाइट और चेस्ट के उसके अंदर क्या किए गए थे, नंबर रखे गए थे। उसके लिए अभी भी कोई नए नियम नहीं बने हैं। जैसे ही नए नियम संशोधित होंगे तो उनको क्या कर दिया जाएगा, फिर बाद में उसके विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। तो आज के लिए यही अपडेट देनी थी। अपनी तैयारी को रेगुलर रखें क्योंकि ग्रुप D आने वाला है। धन्यवाद।